Hello friends, मैं Brij Bhushan Sharma स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Brij future point में। मैं आपको सपोर्ट और इतने अच्छे रेस्पॉन्स के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आप सबके स्नेह और प्यार को देखकर <clears throat> मेरा मन अति उत्साहित है। आपके इस स्नेह के लिए मैं आप लोगों को आगे भी ऐसी सेवा देता रहूंगा जिससे मानव हित, समाज हित हो सके और किसी के भले में ही हमारा भला होता है। आज की हमारी वीडियो के अंदर आज छः नंबर के बारे में मैं बताऊंगा। छः नंबर शुक्र होता है। यदि मोबाइल के अंदर हम छः नंबर रखते हैं तो उसके क्या फ़ायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं, इनके बारे में मैं आज विस्तार से वर्णन करूंगा। दोस्तों, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपका जन्म यदि किसी भी छः पंद्रह चौबीस तारीख में हुआ है तो आपको कौन सा मोबाइल लेना चाहिए जिससे आप जीवन में सफल हो सकें और ऊंचाइयों पर जा सकें। दोस्तों, आपको मेरी वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे मेरा मनोबल बढ़ेगा और मैं आप सबके लिए ऐसा ही ज्ञान से भरी वीडियो लाता रहूंगा। मेरा मन उत्साहित रहेगा। दोस्तों, अगर आप अपना या अपने बच्चों का नाम या mobile number ठीक करवाना चाहते हैं, मोबाइल के नंबर को ठीक करने करने का मतलब क्या होता है कि हमें सही दिशा करना। हम गलत दिशा पे चल रहे हैं और हम सही दिशा पे चलना शुरू कर देंगे तो हमारा जीवन सफल हो जाएगा। यदि आपको अपना व्यापार आपका नहीं चल रहा है, घर में कोई परेशानी आ रही है, कोई समस्या आ रही है, तो आप अपना mobile number बदल के देखिए। अब आप कुछ लोग कहते हैं जी mobile number के बदलने से क्या हो जाएगा। जब आप भगवान की पूजा करते हैं तो तब क्या होता है? भगवान की इच्छा होती है तो तुम्हारा भला होता है और भगवान की इच्छा नहीं होती तो कुछ नहीं होता। इसी तरह से जैसे आपके भाव होंगे, जिस भाव से आप जिस कार्य को करेंगे वैसे ही व्यवस्था आपको अपने लिए अच्छी दिखाई देने लगेगी। दोस्तों, हमारे अंकों का बड़ा महत्व है। मैं आपको बताना चाहता हूं, एक नंबर से लेके नौ नंबर तक हमारे अंक होते हैं। एक नंबर सूर्य का होता है, दो नंबर चंद्रमा का होता है, तीन नंबर गुरु का होता है और चार नंबर rahu का होता है और पांच नंबर बुध का होता है और छह नंबर शुक्र का होता है, जिसमें हम आज विशेष चर्चा करेंगे। और सात नंबर ketu का होता है, आठ नंबर shani का होता है और नौ नंबर mangal का होता है। दोस्तों, मैं आपको बताना और समझाना चाहता हूं यदि आप इन नंबरों में से अपनी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से mobile number का चुनाव कर लेते हैं तो आपका व्यापार, व्यवहार, विचार, सोच, हर चीज़ सच्ची और अच्छी हो जाएगी। जब आप इन बातों का सामना करेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। अब बात घूम के आती है कि mobile number लेने से फ़ायदा क्या होगा। दोस्तों, सूर्य यश का कारक है। अगर एक नंबर आदमी के पास है तो ऐसे व्यक्ति के जीवन का के, जीवन में जो कैरियर होता है उसमें यश मिलता है और ऊंचाइयों पे पहुंचता है। और दो नंबर मन का कारक है। जिस तरह से कृष्ण पक्ष शुक्ल पक्ष पंद्रह दिन अच्छे पंद्रह दिन बुरी रहती हैं, इसी तरह से दो नंबर वाला व्यक्ति कभी ऊंचाइयों पे नहीं पहुंच पाता। जब हमें ये ज्ञान हो जाता है तो हम कम से कम दो नंबर के मोबाइल को नहीं रखते। नंबर तीन, गुरु। गुरु ज्ञान का कारक है। यदि किसी का कोई बच्चे एजुकेशन ज़्यादा ना ले पा रहा हो, ना पढ़ पा रहा हो, उस व्यक्ति को अपने बच्चे का मोबाइल या अपना मोबाइल तीन नंबर पर लाना चाहिए, जिससे बच्चे के अंदर तीन नंबर की एनर्जी काम करना शुरू कर देती है। चार नंबर, चार नंबर rahu का होता है। अगर कोई व्यक्ति कमीशन का काम, प्रॉपर्टी से रिलेटेड काम या इस तरह के काम कर रहा होता है, ठेकेदारी के काम कर रहा होता है, जहाँ पे उसे धन की प्राप्ति कमीशन के द्वारा होती है, ऐसा व्यक्ति चार नंबर का मोबाइल ले लेता है तो वो जीवन में सफल होता है। पाँच नंबर, पाँच नंबर बुध का कारक होता है। बुध व्यापार का कारक होता है, एडमिनिस्ट्रेशन का कारक होता है, कॉन्टैक्ट का कार्य होता है। यदि किसी व्यक्ति का व्यापार अच्छा ना चल रहा हो, किसी व्यक्ति का बोलने का तरीका अच्छा ना हो, ऐसी स्थिति के अंदर वो अगर पाँच नंबर ले लेता है तो ऐसा व्यक्ति ऊंचाइयों पे जाने की संभावना रहती है। इसके बाद मैं बात करता हूँ छः नंबर की। छः नंबर शुक्र का होता है। शुक्र किसका कारक होता है? लग्जरी का कारक होता है, सुख का कारक होता है, वैभव का कारक होता है, शादी का कारक होता है, संतान का कारक होता है, लग्जरी का कारक होता है, प्रॉपर्टी का कारक होता है। अगर छः नंबर किस का मोबाइल ले लेते हैं तो हमें इन सब चीज़ों में आनंद की प्राप्ति होती है। सात नंबर रिसर्चिंग नेचर होता है। कोई व्यक्ति किसी प्रोफेशनल कोर्स में रिसर्च के नेचर में है, जहाँ खोज या आध्यात्मिकता में है, तो ऐसे व्यक्ति का सात नंबर बड़ा अच्छा होता है। वह ऐसा व्यक्ति बड़ी ऊंचाइयों पर पहुंचता है। आठ नंबर shani का होता है। इस, इस आठ नंबर व्यक्ति को धीरे धीरे कार्य करवाता है। शनि शनि जो चले उसे कहते हैं शनिचर। ऐसे व्यक्ति को हमेशा आठ नंबर का सहारा लेना चाहिए। ऐसा व्यक्ति मेहनती होता है, लगनशील होता है, कर्मठ होता है। ठीक है। नौ नंबर, नौ नंबर किसका होता है? mangal का। mangal अगर किसी व्यक्ति को परचून का काम, खाने का काम या आर्मी का काम या एडमिनिस्ट्रेशन में कहीं जाने की इच्छा हो तो उसे अपना नौ नंबर रखना चाहिए। नौ नंबर के ये कार्य होते हैं। दोस्तों, अब आप ये कहेंगे कि जी ऐसे नंबर रखने से क्यों, मोबाइल से ही क्यों?
दोस्तों, समय के अनुसार परिस्थिति बदलती रही। जो परिस्थितियों के अनुसार चलता है वही सुखी जीवन जीता है और जो परिस्थितियों के विपरीत चलता है उसे दुखदाई होता है। अपने विचारों को यदि हम परिस्थितियों को ढाल लेते हैं तो हमारा जीवन सुखमय हो जाता है। मैं आपको एक उदाहरण देकर ये समझाना चाह रहा हूँ। दोस्तों, युद्ध कल भी होते थे, युद्ध आज भी होते हैं। कल युद्ध ईंट पत्थरों से होते थे, आज युद्ध मिसाइलों से होते हैं। युद्ध होने बंद नहीं हुए, कोई भी कार्य बंद नहीं हुआ, बस समय के अनुसार परिस्थिति बदल गई। इसलिए जो हमारे गुरुओं ने, गुरुओं की एनर्जी हमारे अंदर विराजमान है, वो समय आने पर उभर जाती है और एक्टिवेट हो जाती है। उससे हमारा जीवन सफल हो जाता है और हम सत्कर्म की तरफ चल देते हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, यदि आपकी डेट ऑफ बर्थ छः पंद्रह चौबीस है तो आपको mobile number कौन सा लेना चाहिए। छः तारीख शुक्र, पाँच और एक छः सूर्य और बुध शुक्र, दो और चार चंद्रमा और rahu शुक्र। आपके मोबाइल के नंबर का योग छः है, यह अति शुभ है। Mobile number के अंत में नौ अंक की पुनरावृत्ति शुभ रहेगी। मोबाइल के अंत में पुनरावृत्ति छः नौ अंक शुभ रहेगी। डबल नाइन ट्रिपल नाइन, परंतु तीन बार से ज़्यादा पुनरावृत्ति नहीं होनी चाहिए। इसका अंत एक या छः से आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। मोबाइल का रंग सफ़ेद और सिल्वर सौभाग्यशाली होता है। दोस्तों, अब मैं आपको थोड़ा सा और बताना चाहता हूं इस मोबाइल के नंबर के बारे में, जिससे आपको और थोड़ा सा अच्छा भी लगेगा। यदि आपके पास mobile number छः है, छः सात है, तो ऐसा व्यक्ति व्यापारिक नेचर का होता है, कला प्रेमी होता है। छः नंबर शुक्र और सात नंबर ketu, शुक्र और ketu. कभी-कभी ऐसी स्थिति के अंदर व्यक्ति के एक से अधिक संबंध बनने की भी संभावना रहती है, क्योंकि ketu का और चंद्रमा का जब भाव बन जाता है, ऐसे व्यक्तियों की ग्रेविटी बहुत अच्छी होती है, बहुत ऊंचाइयों पर जाती है। छः दो शिक्षा में रुकावट, छः नंबर शुक्र का, दो नंबर चंद्रमा का, ऐसे व्यक्ति मानसिक रूप से थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है और शिक्षा में रुकावट आने की संभावना रहती है। पारिवारिक अशांति, एक से अधिक संबंध, पैसे के पीछे भागने वाला, तेज आकर्षक। छः और पाँच, अगर छः पाँच शुक्र बुध होते हैं तो सरकारी नौकरी, पारिवारिक संघर्ष व्यक्ति को रहता है। छः चार दो विवाह के योग, पूर्व जन्म वाले दो संबंध, चरम रोग, अपराधी भाव रखने वाला होता है। छः चार। छः नौ प्रेम विवाह, दो संबंध, काम करने वाला, स्त्रियों के लिए और स्त्रियों से विवाद, ऐसी स्थिति उत्पन्न पाती है। छः सात शुक्र ketu प्रेम संबंध, प्रेम विवाह के योग, कामदेव का धोतक। छः पाँच शुक्र बुध, सरकारी सेवा की प्राप्ति, प्रेम संबंधों से हानि, पारिवारिक जीवन में संघर्ष। छः आठ शुक्र shani, धन दौलत मान सम्मान आदि, आराम पसंद होगा, जातक स्वार्थी होगा। छः एक शुक्र और सूर्य, प्रेम से में निराशा, गृह सुख में कमी, पत्नी पत्नी सेहत में मंदी, मकान का फर्श लाल रंग का होना चाहिए। दोस्तों मैंने अब आपको काफ़ी हद तक बताया। दोस्तों mobile number छः होने से हमें मालूम हुआ दोस्तों हम दशा नहीं बदल सकते, दिशा बदल के अपने को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों हम जब मेहनत करते हैं, मेहनत का फल हमें मिलता है। अगर हम सही दिशा में मेहनत करते हैं तो उसका फल अच्छा मिलता है, और गलत दिशा में मेहनत करते हैं तो मेहनत करने के बाद हमें फल की प्राप्ति नहीं होती। यदि किसी कारण से हमारा mobile number गलत है तो हमें अपने mobile number को ठीक करके उस नंबर की एनर्जी को समेट कर हमें अपने को सही बनाने का प्रयास करना चाहिए। दोस्तों एक विधा ये भी कहती है कि आप अपने mobile number को पाँच पे ले आओ, और एक विधा ये कहती है आपने डेट ऑफ बर्थ से उस मोबाइल को चेक करो और आपका mobile number क्या होना चाहिए उसे लेके आओ। इससे आपका जीवन सफल और अच्छा होगा। दोस्तों मोबाइल जो जब हम दुकानदार के पास जाते हैं कोई मोबाइल लेने के लिए, हमें नहीं पता कि हमें कौन सा मोबाइल लेना है, ना दुकानदार को पता ना हमें पता। हम वो चीज़ लेके आते हैं जो हमारे प्रारब्ध या हमारे कर्मों में लिखी होती है। किसी किसी व्यक्ति को उसका mobile number एक पहली बार में अच्छा मिल जाता है, बिना कहे अच्छा मिल जाता है, और किसी व्यक्ति के प्रयास करने के बाद भी नहीं मिलता। दोस्तों मुझे खुद पाँच नंबर मेरा जो नंबर है काफ़ी लंबे समय से है और मैं अपने आप ही वो नंबर मुझे मिला। तो दोस्तों मैं फिर आप लोगों को बताना चाहता हूँ, यदि आपको इस तरह की वीडियो पसंद आती हैं और शुक्र के बारे में मैंने बता ही दिया, इसकी बहुत बातें हैं शुक्र की। शुक्र के ख़राब होने से बहुत समस्याएं पैदा हो जाती हैं जीवन में, और हम छः नंबर रखते हैं तो लग्जरी जीवन जीते हैं और अच्छा जीवन जीते हैं। दोस्तों यदि मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो मैं अगली बार आपको छः के बाद सात नंबर की बनाने का प्रयास करूंगा, और आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। दोस्तों फिर मैं एक बात कहना चाहता हूं, ज्योतिष के द्वारा एक मार्गदर्शन होता है, किसी का भला नहीं होता, भला तो उसके कर्म के करने से होता है। जिस तरह से डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर दवाई देता है, जब तक हम दवाई नहीं खाएंगे तो हमारे शरीर को फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इसी तरह से हम एक सुधारक हैं, समाज सुधारक हैं। हम ये चाहते हैं कि आप लोग इसका पालन करें दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है, अच्छी लग रही है, तो आप लाइक करें। हम हम आप लोग का स्नेह और प्यार देखकर मेरा मन अति उत्साहित है। आपके इस स्नेह के लिए मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं और आपको नमन करना चाहता हूं। दोस्तों, अब मैं आप लोगों से विदाई लेना चाहता हूं। अगली वीडियो का आप इंतज़ार करें। उस वीडियो से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगली वीडियो सात नंबर पे होगी। नमस्कार, जय।